हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स, रेडमी और इन्फिनिक्स की तरफ से। रेडमी का नोट 8, दूसरा है इन्फिनिक्स का Hot 9 जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है साढ़े आठ हज़ार का। बाकी दोस्तों नोट 8 की कीमत पहले दस हज़ार थी, लेकिन अब इसकी कीमत काफ़ी बढ़ गई है, आपको बारह हज़ार के आसपास मिलता है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों बजट मोबाइल्स के अंदर आपके लिए सबसे अच्छा कौन सा रहेगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा कि आपको साढ़े आठ हज़ार ही खर्च करने चाहिए इन्फिनिक्स पे या फिर बारह हज़ार में नोट 8 लेना चाहिए। तो चलिए देखते हैं बारह हज़ार में इसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है। मोबाइल का डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको रखी हुई मिलती है एक डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी अच्छी हैं। बाकी दोस्तों रेडमी के नोट 8 के साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, तो ये mobile type C cable support करता है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब दोस्तों इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के नोट 8 के साथ बारह हज़ार में। वैसे देखा जाए तो रेट के हिसाब से इस मोबाइल के साथ आपको नॉर्मल ही सामान मिलता है क्योंकि कीमत भी इसकी काफ़ी ज़्यादा हो गई अब दस हज़ार के हिसाब से तो काफ़ी अच्छा था, लेकिन बारह हज़ार में ये चीज़ नॉर्मल है क्योंकि आपको आजकल दूसरे मोबाइल्स के साथ दस हज़ार में फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है अट्ठारह वाट का। चलिए देखते हैं अगर आप सिर्फ साढ़े आठ हज़ार ही खर्च करते हैं तो Hot 9 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले दिया गया है मोबाइल जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, पैकेट में रखा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, एक दिया गया है स्क्रीन गार्ड और एक मिलता है कवर। तो इसमें स्क्रीन गार्ड मिल जाता है, ये आप खुद से लगा सकते हैं, इसमें काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी नोट 8 में आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन ही मिल जाती है डिस्प्ले में। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल में आपको ये मिलती है केबल जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इसके अंदर आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई क्योंकि इसकी कीमत काफ़ी कम है। ये मुझे इस मोबाइल में छोटी सी कमी लगी, टाइप सी केबल होती तो काफ़ी अच्छा रहता। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो इस मोबाइल के साथ आपको सिंपल सा दस वाट का चार्जर दिया गया है। फास्ट चार्जर तो नहीं मिलता क्योंकि कीमत काफ़ी कम है, ये चीज़ इसमें नॉर्मल है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। उसकी कीमत भी साढ़े तीन हज़ार ज़्यादा है नोट 8 की, तो उसके अंदर आपको टाइप सी केबल और फास्ट चार्जर भी मिल जाता है। बाकी इस मोबाइल की कीमत साढ़े तीन हज़ार कम है तो इसके अंदर आपको type C cable fast charger नहीं दिया गया, तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में तो रेडमी के नोट 8 में आपको ग्लास लुक दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, तो इसमें आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम नहीं मिलती। लेकिन क्योंकि ये ग्लास लुक है तो गिरने के बाद इसके टूटने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। बाकी बात करें कैमरे के बारे में तो पीछे की तरफ इसमें आपको चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका तेरह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। कैमरे में रेडमी का नोट 8 काफ़ी अच्छा है और फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के Hot 9 के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है।
तो इस पर स्क्रैचेस तो थोड़े से आ जाते हैं, लेकिन गिरने के बाद इसके टूटने के चांसेस कम है नोट 8 के कंपैरिजन में। तो ये दोनों मोबाइल्स में अपनी अपनी खूबी है। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन इसका कलर ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बात करें कैमरे के बारे में तो इन्फिनिक्स के Hot 9 में भी आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, एक दिया गया है दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और चौथा है low light sensor. Front camera है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस वैसे तो दोनों में ही काफ़ी अच्छी मिलती है, बाकी ज़्यादा बेटर कैमरा तो रेडमी के Note 8 का ही है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो रेडमी के Note 8 में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.3 इंचज़ के आसपास और इन्फिनिक्स के Hot 9 में आपको डिस्प्ले मिलती है 6.6 इंचज़ के आसपास। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको इन्फिनिक्स का Hot 9 काफ़ी अच्छा मिल जाता है। बाकी एक चीज़ का फ़र्क ये है, Hot 9 में आपको I P S H D plus display मिलती है और Note 8 के अंदर आपको full H D plus display दी गई है। तो इस चीज़ का फ़र्क है दोनों में। फिर भी दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो इन्फिनिक्स के Hot 9 में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के Note 9 में आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसमें आपको होम स्क्रीन पर ही सारी ऐप्स दी गई हैं। यूज़र इंटरफेस के अंदर मुझे ये दोनों मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, किसका यूज़र इंटरफेस आपको ज़्यादा पसंद आया, ये आपकी पर्सनल चॉइस है। इसके अलावा दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब सबसे पहला फ़र्क है डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर। Note 8 में आपको नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है जो काफ़ी कॉमन डिज़ाइन है, लेकिन Hot 9 के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है। डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। तो डिस्प्ले के साइज़ के अंदर और डिस्प्ले के डिज़ाइन में इन्फिनिक्स का Hot 9 ज़्यादा अच्छा है। कम कीमत में ही ये दो चीज़ें इसमें आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। बाकी अगर कलर्स देखेंगे आप तो आपको थोड़े से और ज़्यादा बेटर मिल जाते हैं Note 8 की डिस्प्ले में। तो Note 8 की डिस्प्ले में एक खूबी है, इन्फिनिक्स के Hot 9 में दो खूबी आपको मिल जाती हैं। लेफ्ट साइड से आप देखते हैं दोनों में सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। टाइप सी पोर्ट है Note 8 में। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। बाकी दोस्तों साइडों से दोनों ही मोबाइल्स का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा शाइनी है, लेकिन कैमरा बम जो है वो Note 8 का ज़्यादा है। इसमें आपको उस कैमरे के ऊपर स्क्रैचेस की प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलेगी Hot 9 के कंपेरिजन में। Note 8 में आपको ऊपर की तरफ I R blaster भी दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप Note 8 से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब कीमत में तो साढ़े तीन हज़ार का फ़र्क है, लेकिन इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज आपको दोनों में बराबर मिलती है और चौंसठ जी बी में से आपको Note 8 में दी गई है उनचास जी बी के आसपास, इन्फिनिक्स के Hot 9 में आपको मिलती है चौवन जी बी के आसपास। तो साढ़े तीन हज़ार कीमत भी इसकी कम है और स्टोरेज भी आपको ज़्यादा मिल जाती है Note 8 से। इसके अलावा Redmi के Note 8 में आपको एंड्रॉइड का 9 पाई वर्जन दिया गया है, लेकिन इन्फिनिक्स के Hot 9 के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड 10। ये चीज़ भी Hot 9 के अंदर ज़्यादा अच्छी है। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो Redmi के Note 8 में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको आराम से मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स का Hot 9 में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं।
लेकिन रेट के हिसाब से देखा जाए तो इन्फिनिक्स का Hot 9 ही ज़्यादा अच्छा है। कम कीमत में इसमें आपको बैटरी और ज़्यादा बेटर दी गई है Note 8 से। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इन्फिनिक्स में आपको मिलता है मीडियाटेक का पी ट्वेंटी टू प्रोसेसर। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, जैसा आप व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं, तो इस मोबाइल में आपको दिक्कत नहीं आने वाली। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। वहीं दूसरी तरफ Note 8 के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर। अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के कंपेरिजन में आपको Note 8 में ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है। हैवी यूज़ के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में आपको Note 8 के अंदर ही ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए दोस्तों ये आपकी ज़रूरत के ऊपर मैटर करता है, क्योंकि कुछ खूबियाँ इन्फिनिक्स के Hot 9 में कम कीमत में ही बहुत अच्छी हैं और कुछ चीज़ आपको रेडमी के Note 8 में अच्छी मिल जाती हैं। तो देखिए अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले तो मैं आपसे यही कहूँगा आप इन्फिनिक्स का Hot 9 ले लीजिएगा। इसके डिस्प्ले का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है, डिज़ाइन भी लेटेस्ट मिल जाता है और डिस्प्ले के कलर्स भी ठीक हैं। इतना फ़र्क नहीं है Note 8 के अंदर जितना रेट में फ़र्क है साढ़े तीन हज़ार का। अगर Note 8 के अंदर एमोलेड डिस्प्ले होती बारह हज़ार में तो तो Note 8 ही ज़्यादा बेटर रहता, लेकिन दोनों में क्योंकि आपको आईपीएस डिस्प्ले ही मिलती है और सिर्फ फुल एचडी प्लस डिस्प्ले का फ़र्क है Note 8 में, तो रेट के हिसाब से मुझे डिस्प्ले में इन्फिनिक्स का Hot 9 ज़्यादा बेटर लगा। मैं आपको Infinix Hot 9 सजेस्ट करूँगा अच्छी डिस्प्ले के लिए। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो, तो आप Note 8 ही लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर तो भी आप रेडमी का Note 8 खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की रैम और स्टोरेज तो आपको कम कीमत में ही इन्फिनिक्स के अंदर ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी तो अच्छी बैटरी के लिए भी आप इन्फिनिक्स का Hot 9 ले सकते हैं कम कीमत में। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन तो ये आपकी पसंद की बात है कि आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो देखा जाए तो Note 8 के अंदर आपको बारह हज़ार में दो चीज़ें फिर भी बहुत अच्छी मिलती हैं। सबसे पहले इसका कैमरा अच्छा दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर अच्छा मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स का Hot 9 में आपको चार चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं। सबसे पहले इसके अंदर आपको डिस्प्ले का डिज़ाइन साइज़ दोनों अच्छे मिल जाते हैं, कलर्स भी ठीक हैं। दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी काफ़ी अच्छी दी गई है। तीसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस मोबाइल की कीमत साढ़े तीन हज़ार कम है Note 8 से। तो दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती हैं Hot 9 की खूबियाँ तो आप Hot 9 ले सकते हैं। बाकी अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ Note 8 में है तो आप Note 8 ले सकते हैं। इन दोनों की कीमत देख के वैसे मुझे दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।